हीमाचल भर में अब शादी, मुंडन, धाम, सांस्कृतिक, धारमिक और अन्य कारेक्रमों सहित सभी तरह की आयोजुन की मंजूरी के लिए अब आउनलाइन आवेदन कर सकेंगे सरकार ने इसके लिए COVID पास की तरह ही पोर्टल जारी किया गया है COVID.hp.gov.in पर आयोजुन के लिए आवेदन करना होगा इसके बाद उपमंदर प्रशाशन से स्रुकिती मिलेगी COVID-19 प्रोटकॉल का पालन कर लोग कारेक्रम करवा सकते हैं पोर्टल पर सवंदित व्यक्ति को अपना नाम पता कारक्रम सवंदित जानकारी ब्लाबा पत्र या कार्ड अपलोड करना होगा ADC हमिरपूर जितंदर सांस्टा ने कहा कि अब इवेंट रेजिटेशन पोर्टर पर लोग विवावो अन्य कारक्रमों के लिए आवेदन कर सकते हैं पोर्टर पर अपनी और कारक्रम की जानकारी उपलब्द करवा कर व्यक्ति रेजिटेशन करवा सकता है इसके बाद रेजिटेशन हो जाएगी इसकी SDM से अनुमती भी लेनी होगी कराले के चक्र काटने से अब चुटकारा मिलेगा विवा आदी के लिए जिला परशाशन ने अभी तक DJ के अनुमती नहीं दी है कारकरम में 50 लोग ही शामिल हो सकते हैं और प्रोटोकॉल का पालन ना करने वाले अज़ेशकों के खिलाब कानूनी कारवाई भी अमने में लाई जा सकती है ये अभी रिसेंटली गवर्मेंट ने एक उनलाइन रिजिस्टेशन का एक पोटल बनाया है पहले हम लिखित तौर पर या एप्लिकेशन के थूरू परमिशन या इंटिमेशन की जब हम बात कर रहे हैं हम एरपूर में हमने कभी भी परमिशन का सिस्टम नहीं रखा था जैसे गवर्मेंट की नोटिफिकेशन उसके अकॉर्डिंग ली सिरफ इंटिमेट करना होता था कि यहां पर शादी हो रही है या कोई फंक्शन हो रहा है लेकिन अब गवर्मेंट ने एक उनलाइन एक पोटल बना दिया तो फिर से एक बार क्लैरिफाई करना चाहूंगा इसमें परमिशन का नहीं है परमिशन नहीं आएगी आटो अप्रूवल है उसमें सिरफ इंटिमेशन लोग देंगे ताकि हमारे पास एक रिकॉर्ड रहे पाए तो उसके अगेंस्ट फिर जो अदर्वाइस पुलिस एक्ट में प्रावधान है उनके अगेंस्ट कारवाई की जा सकती है पर जैसे मैंने पहले भी आपको कहा है कि यह बेसिकली एक इंटिमेशन है परमिशन का अदर्वाइस भी कोई इसमें वो सिस्टम नहीं रखा गया ह क्षब का भी कोई है प्रॉघस जाओशन का प्रावधा है लोग है उनके इस एकार जवादान है प्रावधा में है क्षब के बाता है लोग बता जग आफ़ा ज़ आए रखा दुलिए जगी हार वो जई गया है.